Raj LED LCD online में आपका स्वागत है। सीखें ऑनलाइन एलईडी एलसीडी मात्र 30 दिन में बेसिक और प्रैक्टिकल के साथ सीखें। हमसे बात करें, पूरी जानकारी लें, फिर ज्वाइनिंग करें और बने एलईडी एलसीडी के मास्टर। हमारा मोबाइल नंबर है चौहत्तर नवासी उनचास इकसठ तिरानवे। दोस्तों, ये मौका बार बार नहीं मिलता। सीआरटी भाइयों के लिए एक अनोखा और शानदार मौका हम लेकर आए हैं। मात्र 30 दिन में आप एलईडी एलसीडी के मास्टर बनिए और अपने भविष्य की सारी समस्याएँ ख़त्म कीजिए। क्यों कि अब सीआरटी टीवी बंद हो चुका है, आप कुशल कारीगर हैं, जरा सा बेसिक नॉलेज लेकर आप अपना भविष्य संवार सकते हैं। आइए दोस्तों। नमस्कार दोस्तों, पिछले वीडियो में आपने देखा टू टाइम ब्लिंकिंग, तो अब हम बात करेंगे फोर टाइम ब्लिंकिंग की। टू टाइम ब्लिंकिंग को जानने के बाद अब हमें ज़रूरत पड़ जाती है फोर टाइम ब्लिंकिंग की। Sony LED four time blinking, तो सोनी एलईडी में फोर टाइम ब्लिंकिंग ये आती क्यों है, आज हम आधुनिक डिजिटल डायग्राम द्वारा आपको समझाते हैं। आपने देखा कि 19 वोल्ट जो हमारा पैनल बीसीसी होता है, सॉरी हमारा सप्लाई का 19 वोल्ट एडाप्टर होता है, उसमें अगर कोई त्रुटि आ जाए तो हमारा टू टाइम ब्लिंकिंग जाता है। लेकिन अब फोर टाइम ब्लिंकिंग का क्या लफड़ा है, तो वो हम आपको समझाते हैं। तो फोर टाइम ब्लिंकिंग जब आती है तो हमें हमारे 19 वोल्ट ट्रेस करना है हमको। पहले पहला काम, एक पहला काम हमें 19 वोल्ट ट्रे, ट्रेस करना है कि 19.5 वोल्ट सही आ रहे हैं, तब हमारा फोर ब्लिंकिंग अगर आता है तो हमें फिर आगे बढ़ना है। और आगे बढ़ने में हमें क्या देखना है, उसमें हमें देखना है उसका पैनल बीसीसी। क्यों पैनल बीसीसी में प्रॉब्लम आने पर फोर टाइम ब्लिंकिंग में सेट जाता है। क्यों कि इस मीडिया टेक का जो प्रोसेसर लगा होता है उसमें सारे ब्लिंकिंग कोड उपलब्ध होते हैं। सोनी को सुधारना बहुत आसान है, लेकिन क्या है कि थोड़ी जटिलता होने के कारण आप लोग हताश हो जाते हैं। तो उस हताशता को हटाने के लिए, मिटाने के लिए ही हमने आज ये वीडियो डायग्राम द्वारा आपको समझाने के लिए बताए हैं।
कि हमारा 19 वोल्ट का एडाप्टर का जो भी सर्किट होगा, और लगभग 19 वोल्ट के ही ज़्यादा आते हैं, पहले सो पुराने में नहीं आते थे, लेकिन उनमें भी 19 वोल्ट ही निकलते हैं, सप्लाई अलग है तो 19 वोल्ट ही निकलेंगे। आप 19 वोल्ट के एडाप्टर में हमें एक देखने को, अगर फोर टाइम ब्लिंकिंग अगर आपकी आती है तो उसे कैसे दूर करें, तो उसका एक आसान तरीका हमने आपको बताया है कि 19 वोल्ट चेक करें पहली बात। अब उसमें एक पैनल बीसीसी पर, जो हमारा पैनल बीसीसी होता है उस पर एक मॉसफेट लगा होता है। अगर मॉसफेट नहीं होगा, पी चैनल का एक मॉसफेट लगा होगा, तो हमें यहाँ एक एल लगी मिली होगी, यानी कॉइल, कॉइल का फॉर्मूला होता है एल, मॉसफेट का होता है क्यू। तो हमें एक मॉसफेट लगा मिलेगा पी चैनल का। अब पी चैनल के मॉसफेट में 19 वोल्ट पॉइंट फाइव इन होंगे और सोर्स से 12 वोल्ट आउट होंगे। इसका गेट का जो सिस्टम रहेगा, इसके गेट का जो सिस्टम रहेगा उसे हम एम टी मीडियाटेक, मीडियाटेक जो प्रोसेसर रहेगा उससे इसको सिग्नल मिलेगा, तब ये 19 वोल्ट से ये रेगुलेट करके 12 वोल्ट पैनल बीसीसी को देगा। अगर पैनल बीसीसी में कोई प्रॉब्लम आई तो फिर हमें फोर टाइम ब्लिंकिंग में सोनी का सेट जाएगा। अब 19 वोल्ट नहीं मिलने पर पैनल बीसीसी में जाएगा, एक तो काम हमारा ये हो गया। अब दूसरा काम हमारा क्या हुआ कि अगर हमारे पास या उन 12 वोल्ट है भी, फिर भी सेट आपका फोर ब्लिंकिंग में जा रहा है, तो फिर हमें क्या करना होगी? तो फिर हमें 12 वोल्ट से जो आईसी के बगल में इस तरह के छोटे-छोटे पॉइंट बने होते हैं उनमें हमें कंटिन्यूटी चेक करना होगी और उसके आगे हमें एक फोर के फोर सैंतालीस के का एक रेजिस्टेंस मिलेगा और उसी के साथ सीरीज में एक टेन के का रेजिस्टेंस मिलेगा जिसका स्काई कलर पर ध्यान देना, स्काई कलर होगा।
जिसका स्काई कलर होगा वो टेन के का रेजिस्टेंस होगा और ग्राउंड से कनेक्टिविटी होगी उसकी, और बीच से उस प्रोसेसर को दो वोल्ट रेफरेंस वोल्ट मीडियाटेक को मिलेंगे तो ये पैनल बीसीसी सही होगा। अब इनमें यहाँ पैनल बीसीसी अगर ये मॉसफेट ख़राब है तो हमारा फॉर बिल्डिंग में जाएगा। मॉसफेट से 12 वोल्ट आउट हो रहे हैं फिर भी फॉर विलिंकिंग में है तो हम रिटर्न ना जाएँगे और इन दोनों को हम कलेक्ट करेंगे कि ये टेन के का रेजिस्टेंस सही है और ये सैंतालीस के का रेजिस्टेंस सही। फार्मूला हमारा वही लगेगा, कौन सा जो हमने आपको बताया, जैसे कि V गुणा are to बटे R one plus R two, ये फार्मूला लगेगा। अब इस फार्मूले के अनुसार हमने यहाँ दो वोल्ट इन रेजिस्टेंसों के द्वारा दर्शाए हैं। देखते हैं कैसे निकलते हैं ये रेजिस्टेंस के द्वारा वोल्टेज। हम इसको ओपनली प्रैक्टिकल करके देखते हैं कि आखिरकार हमें ये कैसे निकलेंगे। देखते हैं हम दोस्तों यहाँ कि हमारा अब हमारा फार्मूला है क्या, V गुणा आर। तो हमारा V क्या है, 12 वोल्ट। तो हम 12 वोल्ट पे यहाँ 12 वोल्ट गुणा क्या है फार्मूला आपने देखा है। चलो इसको इधर कर लेते हैं, यहाँ दिख जाएगा आपको, दिख रहा है क्या? हाँ चलो दिख रहा है। चलिए हमारा जो फार्मूला है वो ये है हमारा V गुणा, ये देखिए, चलिए इसको यूं कर लेते हैं। फार्मूला है V गुणा R two R one plus R two. तो हम इसको क्या करते हैं कि हमारा V क्या है यहाँ 12 वोल्ट गुणा आर टू, are to कितना है हमारा यहाँ टेन के बराबर यहाँ क्या आया 120। अब हमें जोड़ना क्या है, R one plus R two, R one और आर प्लस को जोड़ेंगे हम तो यहाँ हमें सत्तावन मिलेगा। R one plus R two जोड़ेंगे, जैसे कि आर वन है हमारा सैतालीस प्लस टेन, टेन को जोड़ेंगे तो यहाँ हमें सत्तावन मिलेगा। 120 में सत्तावन का भाग देंगे। आइए कैलकुलेटर का इस्तेमाल करते हैं हम यहाँ 120 गुणा सॉरी एक सौ बीस भागित सत्तावन बराबर टू वोल्ट। आपको देखने को मिल गए, यही टू वोल्ट हमें यहाँ चाहिए। इस फार्मूले को हमेशा आप सोनी के सेट में याद आपको रखना होगा, V गुणा are to बटे R one plus R two. V क्या है हमारा? बारह वोल्ट। इसमें इस सर्किट में हमारा क्या दिया है, V क्या दिया है हमारा, हमने आपको पावर सप्लाई में ये पूरी तरह से पढ़ाया था। V क्या है हमारा? बारह वोल्ट। V गुणा are to, गुणा करेंगे are to का बटे जो भी आएगा R one plus R two, इन दोनों का भाग दे देंगे। बस इतना याद आपको रखना है। तो हमारा क्या निकल आया यहाँ दो वोल्ट। अगर हमारा यहाँ दो वोल्ट है तो ये मीडियाटेक का प्रोसेसर को पता है कि हमारा यहाँ पैनल वीसीसी सही है। ये सोनी एलईडी चार टाइम जो विलिंकिंग करता है उसका शुद्ध शुद्ध फार्मूला है, क्योंकि 19 वोल्ट इस एडाप्टर को नहीं मिलेंगे तो भी करेगा, 19 वोल्ट से 12 वोल्ट ये नहीं निकालेगा तो भी करेगा, 12 वोल्ट निकाल दिए तो भी करेगा। 12 से फिर ये सर्किट जो बना है हमारा कि एक हमने सैंतालीस के का रेजिस्टेंस लिया, दूसरा हमने टेन के का लिया और बीच में से इसको रेफरेंस वोल्टेज यहाँ दो वोल्ट मिले, तब जाके ये हमारा फोर विलिंकिंग का फंडा दूर होगा। ये आज हमने इसमें जाना, क्योंकि दोस्तों जो हमारा सोनी का सेट है, क्यों सोनी एक बहुत शानदार कंपनी है, लॉन्ग टाइम चलती है अच्छी, लेकिन अक्सर ये फॉल्ट उसमें आते रहते हैं। तो इसी पर हमारी आज ये सेशन था, ये चर्चा थी, क्योंकि हमको एक बारीकी से, क्योंकि हमारा मेन मकसद है बेसिक नॉलेज। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि बेसिक नॉलेज के बगैर प्रैक्टिकल अधूरा है, खत्म है। जैसे कि आप इस पर कोई प्रैक्टिकल करेंगे तो क्या प्रैक्टिकल करेंगे जब तक आपको बेसिक नॉलेज नहीं होगा। और बेसिक नॉलेज अगर आपको है, सोनी के बोर्ड में आप प्रैक्टिकल क्या करेंगे अगर आपको ये बेसिक नॉलेज की जानकारी नहीं होगी। और बेसिक नॉलेज सिर्फ और सिर्फ Raj led lcd के अलावा आपको कहीं नहीं मिलेगा। क्योंकि देखिए दोस्तों, आधुनिक डायग्राम हमारे power supply, motherboard, backlight, panel, सारे आधुनिक डायग्राम हैं। हम कभी किसी की कोई कॉपी नहीं करते और ना हम रिंगा चिंगा बना के कोई काम करते, आपको ऐसा महसूस हो जो एक बार आपने डायग्राम देख लिया तो ये मानिए कि आपका पूरा काम कंप्लीट हो गया। वो हमारा चाहे पावर सप्लाई का हो, चाहे मदरबोर्ड का हो, चाहे बैकलाइट का हो, चाहे पैनल का हो। तो आज हमने जाना सोनी फोर टाइम ब्लिंकिंग कहाँ से आती है। 19 वोल्ट चेक करो, सही है। 12 वोल्ट चेक करो, सही है। 12 वोल्ट से कंटिन्यूटी रखेंगे और जो मीडिया टेक का जो प्रोसेसर रहता है उसके बगल में छेद छेद रहती है, वहाँ हमें कंटिन्यूटी मिलेगी। वही रेजिस्टेंस हमारी सैतालीस के की होगी। और सैतालीस के की रेजिस्टेंस को चेक करने के बाद जब आगे बढ़ेंगे तो उसी से एक टेन के की स्काई कलर की, ध्यान रखें दोस्तों, स्काई कलर की एक रेजिस्टेंस आपको देखने को मिलेगी। और स्काई कलर की रेजिस्टेंस जहाँ मिल जाए उसके आगे आपको हंड्रेड परसेंट सैंतालीस के की रेजिस्टेंस देखने को मिलेगी और वह सैंतालीस के की रेजिस्टेंस बारह वोल्ट से अटैच होगी। सीधा सीधा फंडा है। आ, आ, हमें क्या चेक करना है, 19 वोल्ट ठीक, 12 वोल्ट ठीक। अब हमें ये चेक करना है कि रेजिस्टेंस, अगर आपने इतना काम कर लिया आपका फोर टाइम ब्लिंकिंग सही हो गया। अगर यहाँ 12 वोल्ट आ रहे हैं तो इसी 12 वोल्ट से हमें यहाँ कोई भी एक रेगुलेटर लगाकर 2 वोल्ट इसको दे देंगे तो भी सही। क्यों कि ये सिर्फ जो हमारा मीडिया टेक का प्रोसेसर है ये बताता है टू इसमें फोर टाइम ब्लिंकिंग से कि पैनल बीसीसी नहीं है। बस आज का हमारा जो बताने का सेशन था वो इस पर ही था। अब आगे हम सोनी के विषय में जितने भी ब्लिंकिंग हैं उनकी सारी जानकारी हम आपको क्लास के अंदर देंगे। आज के लिए इतना काफ़ी है। जय हिंद, जय भारत। नमस्कार दो, दोस्तों, ज़्यादा विचार करने से काम खराब होता है। आप फ़ोन लगाएँ और पूरी जानकारी लीजिए, क्योंकि आपका सुनहरा भविष्य आपका इंतज़ार कर रहा है। सीआरटी टीवी मैकेनिक भाइयों के लिए गोल्डन चांस, अभी कॉल करें और पूरी जानकारी लें, क्योंकि यह काम सिर्फ और सिर्फ उन्हीं के लिए आया है। उन्हें पूरा तजुर्बा है, पूरी उन्हें जानकारी है। हमारा ऑनलाइन नंबर है चौहत्तर नवासी उनचास इकसठ तिरानवे। बीस से बाईस तारीख तक डेमो क्लास होगा, पच्चीस से अट्ठाईस तक अपडेट क्लास होगा और एक तारीख से ट्रेनिंग क्लास चालू होगा जो तीस तारीख तक पूरा हो जाएगा। यानी सीखें led lcd ऑनलाइन मात्र तीस दिन में। तीस दिन में आप अपना भविष्य उज्जवल कर सकते हैं। बेसिक और प्रैक्टिकल नॉलेज लेकर अपना भविष्य बनाएं। जय हिंद, जय भारत।